Hello friends, Medisden instrumental method of analysis BP701T के इस वीडियो में हम लोग कॉलम क्रोमेटोग्राफी में Partition Column Chromatography के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग इसके इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे, desirable property of the solid support के बारे में बात करेंगे और हमारे एक तरह से कुछ ऐसे हमारे कंपोनेंट जिनको हम लोग अपने कॉलम क्रोमेटोग्राफी में एज ए सपोर्ट यूज़ करते हैं और उनमें हमारा क्या मोबाइल फेज होता है, क्या स्टेशनरी हम फेज यूज़ करते हैं और उसमें हम लोग कौन-कौन से कंपोनेंट को सेपरेट करते हैं उनके बारे में डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महमताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम Partition Column Chromatography के बारे में बात करते हैं तो जो हमारी Partition Column Chromatography होती है वो हमारे एड्जॉर्प्शन कॉलम क्रोमेटोग्राफी के जैसे ही होती है, बट इसमें जो हमारा स्टेशनरी फेज होता है उसमें हम लोग सॉलिड के प्लेस पे लिक्विड को यहाँ पे यूज़ करते हैं। इसमें जो हमारी स्टेशनरी फेज होती है वो हमारा लिक्विड होती है। तो इस कंडीशन में जो भी हमारा वहाँ पे कंपोनेंट होता है वो हमारा जो होता है मोबाइल फेज, जिसमें हम लोग लिक्विड या गैस को यूज़ करते हैं, और जो हमारा यहाँ पे स्टेशनरी फेज है जो कि हमारा लिक्विड है उसके बीच में वहाँ पे पार्टीशनड होता है। अपने जो उसका पार्टीशन कोफिशिएंट है उसके अनुसार वो अपने आप को उसमें डिस्ट्रीब्यूट करता है, इसीलिए हम इसको Partition Column Chromatography सिंपली यहाँ पे कहते हैं। तो इसमें जो भी हमारा वहाँ पे स्टेशनरी फेज में हम लोग लिक्विड यूज़ करते हैं उसके लिए फिर हम लोग एक वहाँ पे सॉलिड सपोर्ट को यूज़ करते हैं। तो जो हमारा वहाँ पे होता है एक तरह से सॉलिड हम सपोर्ट यूज़ करते हैं वो क्या यहाँ पे होते हैं, तो यहाँ पे हम लोग एक तरह से सिलिका जेल को यूज़ करते हैं, सेलुलोज को यहाँ पे उपयोग करते हैं, जो कि हमारे जो स्टेशनरी फेज है जो कि हमारा लिक्विड है उसको वहाँ पे होल्ड करने का काम करता है। और यहाँ पे जो हम लोग स्टेशनरी फेज अपने लिक्विड को यहाँ पे यूज़ करते हैं वो हमारा वाटर हो सकता है या कोई भी हमारा एक तरह का हम कह सकते हैं बफर सोल्यूशन को हम लोग वहाँ पे जो हमारा होता है सॉलिड सपोर्ट उसकी जो सरफेस है उसके ऊपर एक थिन फिल्म की ओर हम उसको वहाँ पे प्लेस कर देते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग बात करते हैं कि जो हमारा कॉलम क्रोमेटोग्राफी है उसमें जो हमारी होती है मोबाइल फेज वो हमारा एड्जॉर्प्शन कॉलम क्रोमेटोग्राफी की तरह ही जो हम लोग यहाँ पे मोबाइल फेज को यूज़ करते हैं, या उनमें जो हमारा जो हमारा है एड्जॉर्प्शन कॉलम क्रोमेटोग्राफी उसमें जो हम लोग मोबाइल फेज को उपयोग करते हैं उसी को हम लोग Partition Column Chromatography में भी यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारी स्टेशनरी यहाँ पे फेज होती है और जो हमारी होती है यहाँ पे मोबाइल फेज होती है, उनमें यहाँ पे ये करेक्टरिस्टिक होना चाहिए कि ये जो दोनों हमारी यहाँ पे एक तरह से हमारी है एक तरह से फेजेस हैं वो जो कि अगर यहाँ पे लिक्विड लिक्विड है तो वो आपस में इमिसिबल होनी चाहिए या वो उसमें काफ़ी कम वहाँ पे मिसिबल होनी चाहिए। हम कह सकते हैं कि ये यहाँ पे मोस्ट स्प्रिंगली जो है मिसिबल आपस में होना चाहिए। तो इस कंडीशन में अगर हम बात करते हैं कि ये जो हमारी टेक्निक होती है इसमें जो हमारे होते हैं एक तरह से सॉल्यूट होते हैं वो अपने आप को इन दोनों फेजेस में डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं और इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो उनके पार्टीशन कोएफिशिएंट के ऊपर डिपेंड करता है। तो इस कंडीशन में जो भी हमारे वहाँ पे कंपोनेंट हैं, जो हमारा सॉल्यूट है, वो हमारी जो अलग-अलग इमिसिबल यहाँ पे फेजेस हैं, जो कि एक हमारा स्टेशनरी फेज है और एक हमारा मोबाइल फेज है, उनके बीच में अपने पार्टीशन कोफिशिएंट के अनुसार अपने आप को डिस्ट्रीब्यूट कर लेता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं about the desirable property of the solid support. तो जो भी हमारा यहाँ पे स्टेशनरी फेज है उसके लिए जो हम लोग सॉलिड सपोर्ट को यहाँ पे यूज़ करते हैं उसके अंदर क्या-क्या डिज़ायरेबल प्रॉपर्टी होनी चाहिए, आइए उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें जो हमारी सबसे पहली प्रॉपर्टी है कि जो भी हम लोग यहाँ पे सॉलिड सपोर्ट को उपयोग कर रहे हैं वो हमारा जो वो सब्सटेंस है जिसको हमें वहाँ पे अलग करना है उसके साथ में इनर्ट होना चाहिए, उसके साथ में रिएक्ट नहीं करना चाहिए। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे है दूसरी डिजायरेबल प्रॉपर्टी कि जो भी यहाँ पे हमारा है वो सपोर्ट हमारा मटेरियल है वो हमारा जो वहाँ पे होता है एक तरह से स्टेशनरी हमारी फेज है उसके ऊपर वहाँ पे एब्जॉर्ब होना चाहिए और वहाँ पे रिटेन भी रहना चाहिए। उसके बाद में अगर हम लोग तीसरी प्रॉपर्टी के बारे में बात करते हैं, it should expose larger surface area to the mobile phase. तो यहाँ पे जो भी हम लोग सॉलिड सपोर्ट को यूज़ कर रहे हैं वो वहाँ पे हमारा जो मोबाइल फेज है उसके लिए एक लार्जर जो हमारा सरफेस एरिया है वो वहाँ पे प्रोवाइड करना चाहिए। उसके बाद में अगली जो प्रॉपर्टी है, it should be mechanically stable and easy to pack into the column. तो ये हमारा जो भी यहाँ पे हम लोग सॉलिड सपोर्ट यूज कर रहे हैं मैकेनिकली स्टेबल होना चाहिए और वो आसानी से हमारे जो कॉलम है उसके अंदर प्रॉपरली पैक हो जाना चाहिए। उसके बाद जो हमारा है अगली यहाँ पे प्रॉपर्टी, ये हमारा जो सॉल्वेंट है उसका जो फ्लो है उसको वहाँ पे ऑब्स्ट्रक्ट नहीं करना चाहिए, उसको वहाँ पे रोकना नहीं चाहिए। और उसके बाद में जो हमारी अंतिम प्रॉपर्टी है कि ये वहाँ पे एक तरह से इसका जो पार्टिकल साइज है और पार्टिकल शेप है वो प्रॉपरली वहाँ पे यूनिफॉर्म होना चाहिए। तो अगर हम लोग अपने Partition Column Chromatography में जो अधिकतर हम लोग सपोर्ट को यूज़ करते हैं, सॉलिड सपोर्ट को यूज़ करते हैं, अगर हम उसके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग जो होता है सिलिका जेल होता है, हमारा किसलगर होता है, यहाँ पे हम लोग सिलाइट को यूज़ करते हैं और जो हमारा सेलुलोज है उसको हम लोग यहाँ पे सॉलिड सपोर्ट की तरह अपने Partition Column Chromatography में यूज़ करते हैं। अगर हम यहाँ पे जो हमारा सिलिका जेल है उसके बारे में बात करते हैं तो इसको हम लोग अधिकतर यहाँ पे उपयोग करते हैं और इसमें जो हमारा स्टेशनरी फेज होता है वो हमारा यहाँ पे वाटर होता है या हम लोग जो हमारा होता है बफर्ड एक्वस सोल्यूशन उसको अपने यहाँ पे स्टेशनरी फेज की तरह यूज़ करते हैं। तो इसमें अगर हम लोग बात करते हैं कि हमारा कितना लिक्विड ये होल्ड करता है तो ये हमारा अप्रॉक्सीमेटली 0.6 सेंटीमीटर क्यूब पर ग्राम हमारा लिक्विड को अपने अंदर होल्ड करता है। अब हम लोग जो हमारे अलग-अलग होते हैं जो हमारे होते हैं सॉलिड सपोर्ट उनके बारे में बात कर लेते हैं, उनकी स्टेशनरी फेज, उनकी उनके में जो हम मोबाइल फेज यूज़ करते हैं और उनको हम लोग क्या-क्या चीज़ सेपरेट करने के लिए यूज़ करते हैं उनके बारे में एक एक करके हम लोग बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अबाउट the silica gel और जो हमारा होता है वो किसलगर, इसमें जो हमारा स्टेशनरी फेज है वो हमारा वाटर होता है। और अगर हम यहाँ पे बात करते हैं मोबाइल फेज के बारे में तो हम लोग क्लोरोफॉर्म को यूज़ करते हैं और जो हमारा होता है ब्यूटेनॉल, इसको हम लोग यहाँ पे as a mobile phase use करते हैं। इसको हम लोग यूज़ करते हैं इन द वो separation of the acetylated amino acid के सेपरेशन में हम लोग इसको यूज़ करते हैं। अगर हम जो हमारा होता है वो सिलिका जेल उसके बारे में बात करते हैं, अगर उसमें जो स्टेशनरी हमारी एक तरह से फेज है वो हमारा है एनिलीन है। और यहाँ पे अगर हम लोग जो हमारा होता है मोबाइल फेज उसमें हम लोग आइसो जो हमारा प्रोपेनॉल है या बेंजीन को अगर हम लोग यूज़ करते हैं तो जो हमारे एल्केन्स होते हैं और जो हमारे साइक्लो एल्केन्स होते हैं उनके सेपरेशन में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे वो सेलुलोज के बारे में बात करते हैं तो इसमें हमारा जो स्टेशनरी फेज होता है वो हमारा वाटर होता है। अगर हम इसके हमारे मोबाइल फेज के बारे में बात करते हैं तो हम लोग यहाँ पे जो हमारा मिथेनॉल है, हमारा ब्यूटेनॉल है और क्लोरोफॉर्म है, इसको यहाँ पे एज ए मोबाइल फेज हम लोग यूज़ करते हैं। और जो हमारे फिनॉल्स होते हैं उनके सेपरेशन में हम इसको यहाँ पे यूज़ करते हैं। अगर हम स्टार्च के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हमारा स्टेशनरी फेज है वो हमारा वाटर होता है। इसमें अगर हम लोग मोबाइल फेज के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग जो होता है प्रोपेनॉल होता है, एच सी एल होता है, इसको एज ए मोबाइल फेज यहाँ पे उपयोग में एक तरह से लेते हैं। और जो हमारे होते हैं प्यूरिन्स होते हैं उनके सेपरेशन में हम इसको यहाँ पे उपयोग करते हैं। और अगेन अगर हम लोग जो हमारा होता है सिलिका जेल उसके बारे में बात करते हैं तो उस कंडीशन में अगर जो हमारा स्टेशनरी वहाँ पे फेज है वो हमारा वाटर है जो कि बफर्ड है, अगर वो वहाँ पे है और हम लोग यहाँ पे क्लोरोफॉर्म या जो ब्यूटेनॉल है उसको एज ए अगर मोबाइल फेज यूज़ करते हैं तो जो हमारा होता है वो सी टू से सी एट फैटी एसिड्स होते हैं उनको सेपरेट करने के लिए हम लोग इसको अपने Partition Column Chromatography में यूज़ करते हैं। तो I think so partition column chromatography आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.